आज हम पढ़ेंगे दो हजार पंद्रा के पेपर में आपको तीन टॉपिक्स आएथे लेदिने इसा होता है कि आपके रेडी किएवे टॉपिक्स में से ही कुछ आपको लिखना होता है लेकिन पूरा टॉपिक्स आजाते हैं जो आपने पहले से रेडी नहीं किये हुए लेकिन जो इस तरह की टॉपिक्स है पूर्तियर ये पूर्टियर ये टॉपिक्स ऐसे हैं जो मेरा खयाल है कि vacunбо लिखने की आपको पिंब लगेगी लेहाज़ा आज में आपको किसी आफे पलिखना सिखांगि जो के आपने पहले से रेडी नहीं किया हुआ लेकिन आप उसको पेपर में या वैसे कैसे लिखने की प्रैक्टिस करती है नमबर वान इसे हम यह लेजिनस के बारे में फोर्टियर जो कुछ आपके मारें में आ रहा हैं मुझे लिखा हैं लेजिनस के लेजिनस के टॉपिक को लिखने से पहले क्या आप कंट्रास्ट टेक्निक यूज कर सकते हैं यानि कि लेजी बंदों को कंट्रास्ट कर दें एक्टिव कर सकते हैं तो आप बहुतर तरीके से अपने टॉपिक को डिफाइन कर सकते हैं तो कंट्रास्ट टेक्निक से स्टार्ट में लिख सकती हैं ठीक है कि दुनिया में अर्दू में कुई शेयर आप कोई चीज जो कुछ प्रैप किसे में आरा मुझे लिखू है एक बंदा जो अक्टिव होता है वो क्या करता है लेजी नेस किसको कहते हैं सबसे पहले आपको यह चिकाया है वाना सबसे पहले आप लेजी नेस किसको कहते हैं लेजी नेस किसको कहते हैं लेजी नेस को कैसे खतम किया जा सकता है इसके क्या नुकसानात है इसके क्या आपकी लाइफ पे इफैक्स है जो सोचें आपने मुझे यह आप्लाइंट बंदानी हैं लेजी नेस किसको कहते हैं लेजी नेस किसको दुक्सान सोचें, उसके बारे में सोचें जाएं दाभ, यह वह काम, आप दे टाइंक अर पॉर मैंजमेंट, और दाइंक नोगे मैंजमेंट, और रजा सोचें, नोट पंक्च्वल, A.क. गुड, नोट पंक्च्वल, Nor regularly Nor regularly, punctual, okay Irresponsible Good, irresponsible Queerless Queerless Yes, good, history Reference from history Mughal emperor Yes Mughal Emperor Okay Yes Can this laziness Because of their laziness Okay Yes और मैम अगर पाकी वजब पीछे रह जाते हैं आज एडिन दनेशन दनलेटी नेशन दो नो प्रोग्रेस्ट और एडिन देख्लाई हैं दिक्लाई यह एडिन देख्लाई यह एडिन देख्लाई आपने जितना सोचना सोच लिए कब बिधी सोचना है अबसे ने की सोटोडलोंों philosophy dot के डिक होगी सब्सक्राइब Ya, प्रेनी प्रेनमे को से नहीं है, प्रेनलमे को सचते हैं। Courses को पूड़ कर दोज़ीं, जीनश कर दीजें, अचरी Time management को दोज़ीं, बिदाने पार्जों सब कर गोल की है Da aimless life ब्रेसी खाए को सकती goalless तुरम देखी Goalful नहीं Goalless एमलेस लाइ पिजा लेजी लाइब क्या बात है उस बजी रिपने है बात है उस बजी रिपटेशन इमना दी बैट बैट जी okay और और सलुशन सुज़शन क्या है लुचन सुझ़शन Okay, girls, आप solution मी सोचें, जल्दी जल्दी सोचें. Time management... By making time tables? By making time tables, good. को चाली के अपना goal set करें? When doing time 갈 गोल? Multiple lingousse Cart prova'd. Time table. Okay, good. We are regular. Regular or punctual, should be regular. ली الب liquids संद्री में का manner तरहए कि अैशिकार स了बी अगया व्याख सक्राव. कि कि एक बहुत पढ़ी वजा इंटरनेट इडिक्शन है यह अरिक इंटरनेट नहीं बॉई पॉदक्सा इंटरनेट पॉदक्षा यह रिंटरने पी चाहे , इसजारे सभी हाई में। we should remove mobiles from our life we should remove, we should minimize the time time devil करें, remove तो आप नहीं कर सकते रुखे आप अगर एरा मेराती है तो आप मुबाइल को उसका ना चाहिए right girls, so एक चीज़, अब आप देखिये ये मैने इस में से मैने एक भी पॉइंट नहीं लिखा this is all your thinking so this is what you guys should know, girls, we can think originally train your mind to think अब जब आपनी पहला प्रोसेस कंप्लीट करिए देखो कितना आपने laziness के बारे में सोच जाए अब आप इसकी numbering करें start कहां से करें और end कहां पे करें start कहां से करें aimless life aimless life aimless definition aimless lazy life aimless life is a goal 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 useless life is an early death useless life is an early death यह अच्छी बात है आपकी सोच्छा जी करें यहां से हम चुरू करें यहां से काम को टाइम पर कंप्लीट ने कर पाता यहां लेजी बंदे की लाइफ पर प्रोर management होती है लेजी बंदा पंक्ट्वल नहीं होता लेजी बंदा रेगुलर नहीं होता लेजी बंदा इस्पॉंसिबल होता है या लेजी बंदा किये अब आप इसको कैसे स्टार्ट करेंगी, ये इसका बेकगराउंड वो नहीं पाँगराउंगी, इस वेसं पर जारी है बात, बैगराउंड सोचिए, बैगराउंड क्या बन रहा है, ये सबसे बड़ी कॉज है, ये। ये नों कहरी है कि लेजी और एक् अब आज के दोर से शुरू करना है background से तो आप बताएं कि आज के दोर फे सब लोग जो है अपने time को manage नहीं करते due to various reasons तो mechanical life है girls अच्छा दी इसको दम दिनम्रिक करवाए number one unable to complete task within time lazy लोग अपनी जुदगी में कुछ भी हासिल नहीं कर सकते क्योंके वो अपने time को अपने task को time पे complete नहीं कर ले मैं इसमें अब्राइब आप बता सकते हैं कि दुनिया में वो लोग जो steady होते लोग जो स्टेड़ी होते जर्स, slow and steady with the race अच्छा जी, poor the people who are unable to complete their task within time laziness आपकी जिन्दगी का सबसे बड़ा दुश्मन है क्योंके जो लोग lazy होते हैं वो लोग अपने जिन्दगी में the people who are lazy are the lazy people are unable to complete their task within time they have the habit of delaying their task till tomorrow the lazy people they do not have the good time management skills they manage their time in a very poor way because they do not work according to their timetable the lazy people also have the ability to come late in any occasion and situation they are irregular and irresponsible people these habits they are very dangerous because when we look upon the history we find out the people or even the nations who are lazy, who were lazy, they were defeated it was the reason of their decline the people who were lazy if we look upon the one of the reason of the decline of Mughal era was the laziness of their emperors the people who are irresponsible and duty less they people cannot lead others and at the end of the day their all skills are multiplied to zero even if we have a lot of skills but we are standing literally at zero because when we do not manage our time and we do not have an aim in our life the lazy students cannot complete their task within time and ultimately they are unable to get the good grades the lazy nations they waste their time and their resources and at the end of the day they are standing at the very poor economic and political progress I have added these points here we have told the result of it this is the result of it do you understand it? the effects of it the effects of it the mechanical life in today's era the mobile phone and internet and digital type of addiction has become one of the biggest reason of the laziness of the majority people in our time the people do not get up early in the morning and they do not go to bed in time due to this thing they are unable to manage their time yes many students waste a lot of their time on their idle just scrolling down this tiktok this like and all those type of new apps that are devouring the students time and at the same time it is making the students lazy poor lifestyle also leads to laziness right? one of the reasons of the laziness is the poor lifestyle and poor choices in the matter of eating when you do not eat healthy foods you become lazy yeah because your physical vigor and strength is very important to be active if we are constantly intake the poor foods at the end of the day our vigor will be minimized, minimized and we will not be able to achieve the high aim therefore it is said that a good body breeds a good mind so we should also be careful about our foods, about our timetable, about our friends and about our routine right girls? so how to solve this problem? make timetable, manage your time by making timetable get up early, get up early in the morning sleep early, sleep early make your eating habits wise try to be punctual try to be punctual because the laziness is lazy life is an aimless life aimless life is a death useless life useless life so this is what you guys, I have told you the way to write the systematically arranged manner while just only thinking on one topic that it comes to you so whatever points come to your mind, just write it down take one topic whatever comes to your mind, write it down and then numbering लोड़ी विर्फी नियुक्त यंव जब सेक्ट इस लेड़ा आगो देलेख़ चाहिए? अपेट पॉप य्षित अपॉप य ईप य चाहिए य चाहिए? अपॉप य नपॉप य फिलेख य चाहिए इस बेलेख यद य झेलेख प्रेंपर य चाहिए? we cannot say the prayers outside the time if I want to say fajr right now I cannot so this is all but Allah Almighty loves those people who are disciplined lazy people are not disciplined people in their life so therefore they are unable to you know that how you are able to get maximum benefit out of you you are like a missionary so when you are lazy you are wasting yourself you are not taking maximum benefit of your all the abilities so you need to be active in order to get maximum benefit of you and what is needed you need to train your body you need to train your mind and you need to train even your tongue क्या आपने क्या खाना है जिससे आपको अक्टिव होँआ यह बहुत इंपर्टेंट है बहुत सी बच्चे हैं आपकी एज की बच्चे हैं क्यों लेजी रहती हैं healthy food you do not intake the healthy food you are just go with your against your taste buds you like to eat some things not looking upon their nutritious value you just look upon their tastes so what were your points what were you discussing yes very good doctors अगर लेजी होँगे तो पेशेंट का लाच्च नही होगा that's akar हो जाएगी teachers अगर टाइम पे class मनी आएगे तो उनकी class का लेक्चर लेट हो जाएगा तो हमें यह देखना है कि किसी भी फील्ड में even कही देखो ना यह अगर जन्रेल्स टाइम पे पैसला नहीं करते लेजी होते हैं तो क्या होगा तो जो students किसी भी फील्ड में कोई भी बंदा किसी भी फील्ड की टॉप पे खड़ा है उसके पीछे एक ही जो है हमारे एक रूल है और वो क्या है दे आर एक्टव सो कहीं पर बड़ा बड़ा सालिक के लगा दीजे से नो जो लेजीनेस वो बंदे जो कुछ विंदगे में हासल लेहीं कर सकते हैं वो लेजी होते हैं आप रोजे महशर क्यामत वाले दिन भी अल्ला की नदर में आप यू नॉट गट गुट स्टाथ यू और इसलाम का जो टांग टेबल है वो बैस्ट है हमें सुबा सबर उठना ही उठना है वो एक मुसल्मान की जिंदगी में कैसे चुटी हो सकते हैं जिससे फजर की नमाज पढ़ना है आप कैसे कैसे इतने काद में जेर तक सौंगी जिसने नमाज फजर अदा करनी है उप तो चुटी कोई नहीं है चुटी हो गर्मी हो सर्दी हो उसको तो उठना है उठना है सबा सुरज निकलने से पहले वो नहीं उठेगा तो उसकी फजर कता तो यह जो लेजिनेस है यह हमारी जिंदगी में हमा हमें बींग हुमन हमारी सारी रिसॉर्स को हमारी सारी एनरजी को हम और ये आज की सोसाइटी का सबसे बड़ा प्रोब्लम है, आप यूज का, देर से सोके उठते हैं, देर तक रात को जाकते हैं, जबकि ये दोनों चीज़ेंगी नाच्छरल टाइम टेबल के खिलाफ हैं, आप जब सुबा सवेरे उठेगी, तो आप ज़्यादे नाच्रली अ आप जब रात देर तक जाकती रहेंगी और तक बादेर तक सवेंगी, आप लेजी होगी, तो ये बहूँ बड़ा है, ताजम आप अरली, श्लीब अरली, गेट आप अरली, बेक ये टम टेबल, और ट्राइट विक्स एवर टाब्र इस, गजर्ज तर दॉआ हैं, अब आप आपको अगर मैं को यह टॉपिक दू तो आप ऐसे ही इसको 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 इपारे में सोच के लिख सकती है यह हम करें गे अख्टिविटी क्रास में यह आज का टार हो गाल्स तेंकी सो मच